So hello and welcome guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको लेकर आया हूँ Sunil Bhatia जी के पास। तो ये सर हैं Sunil Bhatia जी, भाटिया kennel के ओनर, और मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो के अंदर इनके सारे dogs, इनके Puppies. तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा।
हमने एक पपी आपको देना है और हमारे पास यहाँ हंड्रेड Puppies हैं। पेपर रिसीव हुए हैं हमारे kennel क्लब ऑफ इंडिया से। अभी हमारे पास अराउंड सेवेंटी सेवेंटी फाइव dogs हैं। नमस्कार, आ, मैं Sunil Bhatia, भाटिया kennel का ऑनर। हमारा kennel लोकेटेड है नीलोखेड़ी डिस्ट्रिक्ट करनाल हरियाणा में। पहले भी आप कुछ वीडियोस देख चुके हैं हमारे kennel की। We are registered with KCI last 12 to 14 years. पिछले 12 से 14 साल से हम kennel क्लब ऑफ इंडिया के साथ रजिस्टर्ड हैं और ये हमारे kennel का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है। हमारे ऑलमोस्ट डॉग KCI registered हैं। तो आज हम अपने dogs भी दिखाएंगे एंड Puppies दिखाते हैं जो हमारे करंट न्यू लीटर्स हैं। आइए सर, dogs दिखाते हैं आपको अपने। एक्चुअली थोड़ी सी नॉइज ज़्यादा आएगी तो प्लीज़ uh, uh, मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को ब्रीड के बारे में दिखा दूं, लेकिन कुछ नहीं समझ आएगा तो उसके लिए माफी चाहता हूं। आ जाइए, आइए। ये एक हमने अभी अपना नया डॉग तैयार किया है, इंग्लिश मैस्टिफ। ये सिर्फ 16 महीने का डॉग है, 16 महीने का डॉग है सिर्फ ये इंग्लिश मैस्टिफ। और ये मेटिंग्स करना स्टार्ट हो गया है, कल भी इसने मेटिंग की है। ब्रूनो आइए। हमारे पास अच्छी पेडिग्री के ही dogs होंगे, अच्छे dogs हैं, उनसे अच्छे ही पपी प्रोड्यूस होते हैं। तो हम लोकल Puppies में नहीं डील करते। तो कृपया करके आप जब अगर हमें फ़ोन कर रहे हैं तो ये चीज़ अपना माइंड मेकअप करके कीजिए कि आपको कुछ अच्छा डॉग मिलेगा और वहाँ पे, और वो ठीक ठाक से प्राइस पे होगा मार्केट से। और हमारे पास क्वालिटी होगी जो वो बहुत ही बेहतरीन होगी। आप जब पेमेंट डालेंगे, डॉग जो बुक करेंगे वही डॉग मिलेगा आपको। कुछ लोगों की क्वेरीज क्या होती है कि जो आप पपी दिखा रहे हो वो पपी आ, कोई और पपी तो नहीं भेजा। हम लोग ऐसा नहीं करते। जो पपी आपको हम वीडियो दिखाते हैं, फोटो दिखाते हैं, वही पपी भेजते हैं और वह फुल हेल्थी और क्वालिटी वाइज बिल्कुल ओके रहता है। हेल्थ गारंटी क्वालिटी की हर चीज़ की हमारी। मेरे कस्टमर्स की और भी ऑलमोस्ट ऑल ओवर इंडिया से क्लाइंट्स की रिक्वायरमेंट इंक्वायरीज आती रहती थी। कुछ लोगों को पेपर्स के बारे में नहीं पता रहता, वैक्सीनेशंस के बारे में नहीं पता रहता, तो वो भी आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। और पेपर्स की क्या वैल्यू है, क्या नहीं है। कुछ ट्रेडर्स, ब्रोकर्स कस्टमर्स को मिसगाइड करते हैं कि हाँ आपको ये पपी चाहिए तो that is twenty five thousand and with paper चाहिए तो थर्टी थाउजेंड, लेकिन ऐसा नहीं होता। मैं अभी आपको पेपर्स दिखाता हूं कि पेपर्स क्या होते हैं और क्या उनकी वैल्यू होती है। ये देखिए, ये अब पेपर रिसीव हुए हैं हमारे kennel क्लब ऑफ इंडिया से। कुछ लास्ट लीटर के पेपर्स थे जो अब आए हैं। कोविड के कारण KCI में थोड़ा सा डिले हो रहा था पेपर्स के मामले में, तो मैं अपने क्लाइंट्स को भी इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देना चाहूँगा कि जो हमारे लास्ट लीटर में आपने सेंट बर्नार्ड Puppies देखे थे, ऑल ओवर इंडिया प्लेस हुए हैं, लखनऊ, हैदराबाद, मुंबई, बेंगलोर। तो ये पेपर्स आ चुके हैं सेंट बर्नार्ड के, तो आप अपने पेपर्स मुझे कॉल करके अपना एड्रेस देके मंगा सकते हैं, आपके घर कोरियर हो जाएंगे। अभी जो हमारे करंटली लीटर है, अभी हमने उस सबको इनिशियल वैक्सीनेशंस दे दी है। कई बार हमारे यहाँ से कभी पपी जाता है तो वेदर चेंज होने से या कुछ खाना पीना उल्टा सीधा होने से, वैसे हम हर अपने कस्टमर को ये डाइट चार्ट भेजते हैं कि आप इसे फॉलो कीजिए। स्टार्टिंग में पपी को क्या डाइट देनी चाहिए, बाद में क्या देनी चाहिए, क्या सप्लीमेंट्स देने चाहिए, क्या वैक्सीनेशंस देनी चाहिए, वो सब भेजते हैं। कई कस्टमर फॉलो अप नहीं कर पाते, या कभी जो वेदर का है, जैसे अभी ठंड चल रही है, ठंड गर्मी कुछ ऐसा कच्चा पक्का मौसम रहता है तो बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो जाती है। तो कई लोग, कई डॉक्टर बोलते हैं कि ब्रीडर ऐसे ही बोल रहा है, उसने इनिशियल वैक्सीनेशन नहीं की। लेकिन ऐसा नहीं होता। हमने एक पपी आपको देना है और हमारे पास यहाँ हंड्रेड Puppies हैं, तो हम एक पपी की वैक्सीनेशन के कारण अपने 99 Puppies को दुविधा में नहीं डाल सकते। तो हम सबको वैक्सीनेशन इनिशियल तौर पे देते हैं। पहली वैक्सीनेशन हम 28 दिन पे इंजेक्ट करते हैं, इंटरवेट की या फाइजर कंपनी की हम यूज करते हैं। जो पपी हमारे पास 45 से 50 दिन का हो जाता है, हम उन्हें सेकंड वैक्सीनेशन रिपीट करते हैं, मेगावैक्स 6। अब जो ट्रेडर हैं, ब्रोकर हैं, तो वो कोई वैक्सीनेशंस नहीं यूज करते, वो कहीं से भी पपी उठाएंगे और कहीं आपको दे देंगे, तो ये प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। जो आजकल लोग कहते हैं पार्वो हो गया, डिस्टेम्पर हो गया, they are lack of vaccinations या कुछ उल्टा सीधा खाना खिलाने पिलाने से हो जाती है। तो उसका ट्रीटमेंट है, डायग्नोज है, हम आपको जो ये देते हैं, डाइट चार्ट देते हैं, वैक्सीनेशन चार्ट देते हैं, उसको फॉलो अप कीजिए तो आप इस बीमारियों से बच सकते हैं। भाई ये वायरल फ्लू होता है, किसी भी डॉग को हो सकता है, क्योंकि जब तक डॉग को पूरी वैक्सीनेशन नहीं होती 108 दिन तक, तो बच्चे के अंदर बीमारी लगने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग नहीं रहता। आप उसको पूरी वैक्सीनेशन कराइए, उसके बाद क्या है कि 99% चांस उसके सर्वाइवल के रहते हैं अगर उसको कोई दिक्कत हो जाती है।
अगर उसको vaccination पहले भी हुई हुई है या दो vaccination हुई हुई है तो लगभग 70 परसेंट चांस उसके सर्वाइवल के रहेंगे ही रहेंगे, अगर आप किसी अच्छे डॉक्टर से ट्रीटमेंट ले रहे हैं। तो मेरा यही कहना है कि आप अच्छे kennel से पपी परचेज कीजिए, कहीं से भी लीजिए, उसके बारे में उसका ब्रीड का डायग्नोस करके और फिर लीजिए। और ये कहना चाहूँगा कि क्षमा भी चाहूँगा इस बात की मैं कहने से पहले कि doctors are doctors and breeder and breeder is breeders. Breeder को पता है वो दिन रात जाके कैसे पपी पैदा करता है और कैसे उसका मिल्क फ़ीड कराता है और वो कैसे बच्चे को तैयार करके उसको कस्टमर के हाथों तक सेफली पहुंचाता है। लेकिन कुछ डॉक्टर्स क्या कहेंगे, कोई प्रॉब्लम होगी तो ये सिर्फ़ ब्रीडर की ही गलती है। ऐसा नहीं होता, लाइफ स्टॉक है, बच्चे को कुछ भी हो सकता है। तो कृपया करके उस, अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है, कोई दिक्कत आती है, तो आप उसका इलाज कीजिए, ना कि ब्रीडर को आप रिस्पॉन्सिबल उस चीज का ठहराइए। और मैं आपको दिखाता हूं कि ये पेपर होते हैं, ये देखिए, ये पेपर बन के आए हुए हैं, जैसे ये वन टू, ये टेन Puppies के पेपर हैं। इसमें क्या रहता है, इनका जो पपी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, क्या उसका सेक्स है, वो मेल है या फीमेल है, और कौन सी ब्रीड है, कौन सा कलर है, that is sire, dam, grandfather, grandmother, इसके अंदर सेवन जनरेशन का रिकॉर्ड होता है। तो जो पेरेंट्स इनके रजिस्टर्ड होते हैं तो आगे हम उनके पेपर सप्लाई करते हैं मदर फादर के, और वो फॉर्म फिलअप करके हमें चेन्नई भेजना होता है, तो ये सब पेपर्स वहाँ बन के आते हैं, तो वो रिकॉर्ड में रहते हैं। और इसके साथ ही आपको मिलता है ये ट्रांसफर लेटर। ये जो भी न्यू ओनर है वो दोबारा इस पेपर्स को भेज के KCI में अपने नाम पेपर ट्रांसफर करा सकता है। तो ये पेपर है, इस एक पेपर के हमारी जो कॉस्टिंग आती है वो approximate 600 to 800 for one paper, one registered puppy. जो पपी की हम रजिस्ट्रेशन कराते हैं उस एक पपी की 600 से 800 रुपए कॉस्ट आती है। तो जो पपी रजिस्टर्ड होगा, पेरेंट्स रजिस्टर्ड होंगे, तो उसके साथ ये पेपर हम अप्लाई करते हैं और ये पेपर कस्टमर को अराउंड 50 टू 60 डेज का टाइम होता है, वो मिल जाते हैं। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि पच्चीस हजार रुपए का पपी है या पचास हजार रुपए का पपी है, पांच हजार रुपए पेपर के एड ऑन कर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। जो पपी रजिस्टर्ड है तो वो रजिस्टर्ड ही रहेगा। और जो लोग ऐसा करते हैं तो वो समझ जाइए कि वो दे आर नॉट ब्रीडर्स, वो कहीं ना कहीं से दो या तीन हजार रुपए के पेपर आपको परचेस करके फिर आपको देंगे। और पहले जो वो पपी देंगे तो वो पहले ही अनसर्टिफाइड है और दूसरा वो पेडिग्रीड ही नहीं होगा, वो किसी के और के पेपर वो आपको देंगे। ये ट्रांसफर लेटर है, ये आप भेज के वहां पर चेन्नई में दोबारा अपने नाम जो न्यू ओनर है वो इसको ट्रांसफर करा सकता है। ये होती है माइक्रोचिप।
ये लगभग तीन से चार महीने के बच्चे को इंस्टॉल हो जाती है। ये देखिए, ये लाइका इंजेक्शन होता है, ये माइक्रोचिप है। तो इस जो माइक्रोचिप का नंबर है वो इस पेपर के ऊपर मेंशन होता है। तो ये इससे मतलब ये डायग्नोज होगा कि सेम पपी है जो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर ये है, माइक्रोचिप नंबर ये है जो उसके अंदर इंस्टॉल की गई है। तो ये होते हैं पेपर्स। बहुत से कस्टमर्स को नहीं पता रहता कि पेपर्स क्या चीज होती है। तो जो सर्टिफाइड पपी होगा हमारे kennel से लेंगे। कई बार क्या होता है कि हम पेपर्स उसके नहीं प्रोवाइड कर पाते, उसका कारण क्या रहता है, क्योंकि हमारे पास बहुत से स्टड dogs हैं, तो वो पिक ऑफ द लीटर आता है, तो मदर कई बार रजिस्टर्ड नहीं होती। लेकिन जो भी हम पपी अपना मेल स्टड डॉग यूज करते हैं वो बहुत अच्छी फीमेल के ऊपर यूज करते हैं, और जो भी कस्टमर को पपी देंगे वो बहुत अच्छा heavy head heavy bone size का पपी होगा अकॉर्डिंग टू ब्रीड।